इसी और वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए साथी में बेल आइकन को दबा दीजे नोटिफेक्शन ओन कर लिए तो आज हम बनाएंगे आलो की पूड़ी और आलो की पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहां पर दो आलो लिये है मैंने उसको उबाल लिये है और उसको छील भी लिये है अच्छे से और यहां पर मैंने ओयल लिया है और तन्या पत्ता लिया है देखे मैंने यहां पर पत्ता ही पैश्ट ली है और यहाँ पे थोड़ इसी हल्दी ली है मेनी और धन्या पाउडर लिया है तो इतने इंड्री ग्रेंस हमें चाहिए और यहाँ पे सबसे पहले हम आलू को लेगे और इसको इस तरह से टुकडे कर लेंगे देखे इस तरह से छोटे-छोटे टुकडे कर हम और फिर इसको हम मेश कर लेंगे तो देखे इस तरह से टुकडे करके हम इसको मेश कर लेंगे आप चाहो तो मेशर का भी इस्तमाल कर सकते हो तो देखे इस तरह से हम इसको अच्छे से मेश कर लेंगे इसमें मतलब लंस बिलकुल ही नहीं रहने चाहिए दाने-दाने बि इसी तरह से हमें आलू को देखे इस तरह से मेश कर लेना है तो अभी हम इसमें नमक डालेंगे स्वादनुसर धन्या पाउडर डाल देंगे और यहां पर मैंने थोड़ी सी अल्दी लिये है और भी डाल देंगे और अद्रक लेसन की पेश्ट डाल देंगे आप चाहो तो एक अरी मिर्च भी आप इसमें पीस के डाल सकते हो जो कि मैंने नहीं लिये है और इसमें हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे आप चाहो तो लाल मिर डाल देंगे तो देखी इस तरह से जादा नहीं डालेंगे और इसको हम हाथों से अच्छे से मिला लेंगे तो देखी इस तरह से हम अच्छे से इसको मिला लेंगे इसी तरह से हमें आलू को तयार करना है और इसमें हम पानी नहीं डालेंगे आप चाहो तो थोड़ा सा मतलब दो चम मत जितना इसमें पानी डाल सकते हो जादा नहीं तो मेनिया पे थोड़ा सा भी पानी नहीं लिया है तो इसी तरह से हमें इसको आलू को तयार करना है देखे इस तरह से तो हमारा आलू का मसाला तयर हो चुका है अभी हम आटा लेंगे तो मैं आपको पहले बताना भूल गई थी तो अभी हम इसमें आटा डालेंगे एक साथ साधा नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम आटा डालेंगे इसमे और बिल्कुल ही हम जिस तरह से हम आटा तयार करते हैं उसी तरह से ये आलू और आटे को तयार करना है बिल्कुल ही जैसे हम आटा गुनते हैं उसी तरह से हमें इसको गुनते करना है जितना हम इसको अच्छी तरह से गुनतेगे ये उतनी ही पूडी फुली फुली और अच्छी बनेगी तो अब हम जरूर मुझब हम इसमें आटा डालते जाएंगे और इसको गुनते जाएंगे बिल्कुल ही हमें आटा जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह से हमें इसको तयर करना है और यहाँ पर हम पानी नहीं डालेंगे, इसी तरह से हमें इसको तयार करना है, तो देखे यह डो हमने बिल्कुल ही आटी की तरह इसको तयार किया है, तो देखे इस तरह से हम इसको बहुत अच्छी तरह से गुन देगे, तो यह पूरी बहुत ही अच्छी और खिली-खिली बनेगी खाने में बहुत टेश्टी तो देखे इस तरह से हमें अभी हम इसमें एक चमच चितना ओय डालेंगे फिर वापस इसको हम गुन देगे तो देखे इस तरह से अभी हम इसको वापस गुन देगे जितना हम इसको अच्छी तरह से गुन देंगे वह उतनी ही अच्छी बनेगी पूड़ी हमारी, तो देखे इस तरह से, तो देखे कितनी कलरफूर हमारा आठे का डोर तयार हुआ है, तो इसी तरह से हमें इसको तयार करना है, देखे इस तरह से, आप चाहो तो इसको दस मिलट तक एसे ही रख सकते हो पड़ा, तो मैं यहाँ पे इसको अच्छे से गुंद रही हूँ, इसलिए मैं इसको ऐसे ही दस मिलट के लिए रेक्स करने के लिए इसको नहीं रखूँगी, तो देखे इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी लोईया, मतलब जितनी हमें बड़ी पूरी बनानी है, उतनी हम इसकी लोईया तयार करेंगे, तो देखे इस तरह से तो अभी हम सभी को थोड़े थोड़े भागों में बाट लेंगे देखे इस तरह से आपको जितनी बड़ी बनानी है पुड़ी आप उतनी ये लोईया बना सकते हो तो देखे इस तरह से मैंने सभी भागों में बैट लिया है अभी इस तरह से हम सारी लोईया तैयार करेंगे देखे इस तरह से तो अभी हम चलते हैं इसको बेलने के प्रोसेस में तो यहाँ पे मैंने चक्ला बेलन ले लिया है अभी हम इसको बेलेंगे तो इस पे हम हलका सा आटा लगा देंगे देखे इस तरह से तो इस इस तरह से बिल्कूल ही हम पतली बेलेंगे तो बहुत कम इसके फूलने के चांसे रहेंगे और हम इसको मोटी बेलेंगे तो ये सादा फूलेगी और ये बहुत मस्त तायार सब्सक्राइब новых व्हूल आई से तैयार होगी देखे इस तरह से हमें सारी पूडिया को बेल के तयार कर लेना है तो मैंने ओयल गरम होने के लिए रख दिया था तो हमारा ओयल जो हो गरम हो चुका है अभी हम उसमें धीरे धीरे पूडिया डालेंगे तेल के चीटे हम पे ना पाए उसी तरह से हम पूडिया डालेंगे देखे इस तरह से ध् यह इसका टेस्ट बिल्कुल ही पराठ है जैसा ही आएगा जैसे हम चिप्स खा रहे हैं ऐसे ही इसका टेस्ट लगेगा तो देखे यह हमारी पूडी जो है वह कितनी फूल के अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है अभी हम इसको पलट देंगे और खाने बहुत टेस्टी होती है इसे बनाना बहुत ही आसान है आप इसे ज़रूर ट्राइ कीजिएगा तो इस तरह से हम इसके उपर भी तेल डालेंगे तक यह अच्छी से फूल के तयार हो तो देखे इस तरह से हम इसको वापिस पलट देंगे तो देखे इस तरह से तो देखे कितनी कॉलरफूल और अच्छी बनके तयार हुई है हमारी पूड़ी और यह बच्छों को बहुत ही पसंद आएगी तो आप शुबह सुबह इसको बना सकते हो नास्टे में देखिए इस तरह से अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीस वीडियो को लैक कर दिजिएगा और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देखिए हमारी पूड़ी जो है वो बिल्कुल ही बन चुकी है इसी तरह से हमें सारी पूड़िया को फ्राइ करनी है तो मैं आपको देखे तोड़ के दिखाती हूँ देखिए यह कितनी अच्छी बनी है खाने में भी बहुत टेस्टी है और यह कितनी कलरफूल बन के तयार हुई है